पाकिस्तान के पेशावर में रविवार को सिख समुदाय के दो लोगों की गोली मारकर हत्या कर दी गई। इस्लामिक स्टेट ग्रुप ने इसकी ज़िम्मेदारी ली। घटना के बाद सिखों का विरोध और पुलिस की जांच पड़ताल जारी है। पेशावर से जानकारी दे रहे हैं हमारे सहयोगी सिराजुद्दीन।
पंद्रह मई को पेशावर में सिख समुदाय के दो लोगों की गोली मारकर हत्या कर दी गई, जिसके बाद तनाव की स्थिति बनी हुई है। इस्लामिक स्टेट समूह ने इस हमले की ज़िम्मेदारी ली है। कुलजीत और रंजीत सरबंद इलाके के बटाताल बाज़ार में किराने की दुकान चलाते थे। रंजीत के भाई नरेंद्र सिंह का कहना है कि उनकी किसी से कोई दुश्मनी नहीं थी।
2010 में भी जो और वाक़े भी हुए हैं 2014 में भी हुए हैं, लेकिन हुकूमत ने किसी ने भी हमारे साथ नहीं दिया और न किसी को इस तरह बुलाया। हमारे सिख बरादरी के साथ इस तरह जुल्म बार बार होते जा रहे हैं।
रविवार की घटना के बाद सिख समुदाय के लोगों ने सड़कों पर उतरकर अपना विरोध दर्ज कराया। उन्होंने शवों को रखकर घंटों तक विरोध प्रदर्शन किया। उनकी मांग है कि हमलावरों को फ़ौरन गिरफ़्तार किया जाए।
जो SikhCommunity के दो बंदे जो शहीद हो गए, इनके मुकम्मल इंक्वायरी की जाए, इसके लिए स्पेशल कमेटी बनाई जाए और जो वाक़यात हो रहे हैं इनको कंट्रोल किया जाए ताकि आइंदा हमारे कम्युनिटी जो है ना इस टेंशन से दूर रहे।
वहीं पुलिस का दावा है कि दो हमलावर मोटरसाइकिल से आए थे। उन्होंने गोलियाँ बरसाई, जिसमें कुलजीत और रंजीत की मौके पर ही मौत हो गई। पुलिस का कहना है कि इस तरह टारगेट करके हमला करने का मकसद दहशत फैलाना है। उनका ये भी कहना है कि इसमें देश विरोधी ताकतें शामिल हैं।
ये पाकिस्तान मुखालिफ, रियासत मुखालिफ अफराद हैं जो वो क़ुव्वतें जो पाकिस्तान को कमज़ोर करना चाहती हैं, पाकिस्तान के लिए मसाइल पैदा करना चाहती हैं। ये बुनियादी तौर पे किसी एक कम्यूनिटी को टारगेट नहीं किया गया, ये सारी रियासत को टारगेट किया गया है।
पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ सहित कई नेताओं ने पेशावर में सिखों पर हमले की भर्त्सना की है। इस्लामिक स्टेट इससे पहले भी पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान में अल्पसंख्यक सिख समुदाय को निशाना बनाता रहा है। मार्च 2020 में इस्लामिक स्टेट ने अफ़गानिस्तान की राजधानी काबुल में एक गुरुद्वारे पर हमला किया था, जिसमें कम से कम 25 लोग मारे गए थे। तब इस्लामिक स्टेट ने इस हमले को भारत प्रशासित कश्मीर की घटनाओं का बदला बताया था।